नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से malva ki kheti यूट्यूब चैनल पे। किसान साथियों, पिछले एक सप्ताह से लगभग समय हो चुका है और काफ़ी दिनों से घना कोहरा छा रहा है और आज तो मौसम ने हद ही कर दी है और आगे दो से चार दिनों तक मौसम ऐसा ही रहने की संभावना है, जिसका सीधा असर किसान साथियों हमारी फसलों पे पड़ रहा है। चाहे वो अफीम की फसल हो, लहसुन की फसल हो या चाहे किसी अन्य प्रकार की फसल हो, ब्लाइट की समस्या काफ़ी गंभीर रूप से बढ़ चुकी है किसान साथियों। और कुछ किसान भाइयों के कमेंट आ रहे कि सर हमने अभी स्प्रे किया है और कोई कोई रिजल्ट नहीं मिला, ऐसा क्या हुआ, क्या दवा ने काम नहीं किया? किसान साथियों, दवा दवा का काम करती है, लेकिन जो मौसम होता है वो भी अपना काम करता है। जो ब्लाइट या फंगस जो जनित रोग है किसान साथियों, जैसे ही इसे अनुकूल मौसम मिलता है ये फिर से सक्रिय हो जाती है और फसल को घेर लेती है। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि लगातार कोहरा छा रहा है, रात में ओस गिरती हैं, पत्तियां नमी की नमी बनाए रखी हुई हैं और दिन के मौसम में भी काफ़ी नमी है, जिसके कारण ये समस्या बढ़ रही है, चाहे लहसुन की फसल हो, चाहे अफीम की फसल हो, चाहे अन्य प्रकार की फसल हो। किसान साथियों, मैंने भी अभी कल ही स्प्रे किया। लहसुन की फसल की बात करूँ तो किसान साथियों, आपने दो तीन दिनों में देखा होगा पत्तियों के जो सिरे हैं फिर से पीले होने लगे हैं और अब करें तो क्या करें। तो किसान साथियों, यदि आपको स्प्रे को कम से कम आठ से दस दिन हो चुके हैं तो आपको फिर से फंगिसाइड का स्प्रे करना पड़ेगा। आप ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंगिसाइड लीजिए किसान साथियों, जिसमें ब्लाइट, डाउनी मिल्ड्यू और विभिन्न प्रकार के फंगस जनित रोगों से छुटकारा मिले, ऐसा फंगिसाइड ले आप और उसका स्प्रे अपने फसल पे करें, चाहे वो किसी भी प्रकार की फसल हो, लहसुन हो, अफीम हो। और डाउनी मिल्ड्यू की भी शिकायत हो सकती है जिन किसान भाइयों के खेतों में नमी है, यानी जिन्होंने अभी सिंचाई की है और इस प्रकार का यदि मौसम होता है, घना कोहरा चाहता है, नमी की नमी बनी रहती है खेतों में, तो डाउनी मिल्ड्यू का भी अपना अटैक होता है। तो उसके लिए भी आप ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंगिसाइड लेंगे किसान साथियों, तो आपको ब्लाइट की समस्या और ये डाउनी मिल्ड्यू की समस्या और अन्य प्रकार के जो भी फंगस जनित रोग है उनकी समस्या से मुक्ति मिलेगी। और कीटनाशक में भी आप किसान साथियों, चूँकि माहू का प्रकोप अब होने लगा है, क्योंकि सरसों की फसल अधिकतर क्षेत्रों में पकने लगी है, उसको छोड़ के जो माहू है वो अन्य फसलों पर भी अटैक करने लगे हैं। तो आप जब भी फंगिसाइड का स्प्रे करें तो आप उसमें कीटनाशक भी अवश्य मिला है किसान साथियों। और यदि लहसुन की फसल की बात करें तो यदि आपकी फसल साठ दिन से ऊपर की हो चुकी है तो आप उसमें जीरो बावन चौंतीस और एक माइक्रो न्यूट्रिएंट मिक्सचर भी मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं, ताकि पौधे की एनर्जी बनी रहे, क्योंकि बादल युक्त या घने कोहरे युक्त मौसम में पौधे अपना भोजन सही तरीके से नहीं बना पाते, जिससे कि उनकी एनर्जी लॉस होती है। तो यदि उसको इस प्रकार से एनर्जी दे दी जाए अभी स्प्रे के ज़रिए तो वो उनकी जो स्थिति है वो डाउन नहीं होगी। तो किसान साथियों, मौसम के प्रति हमें यदि आपने आठ से दस दिन पहले स्प्रे किया है तो एक से दो दिन में फिर स्प्रे कर सकते हैं। थोड़ा सा भी मौसम खुला रहे उस समय स्प्रे करें, दिन के समय करें, लगभग तीन चार बजे के बाद शाम के समय अच्छा रहता है, क्योंकि यदि दिन में टेम्परेचर कभी खुला भी हो जाए और आप गर्मी बढ़ जाए मान लो तो स्प्रे का सही रिजल्ट नहीं मिल पाता है। तो जब भी आप स्प्रे करें किसान साथियों, तीन बजे की बात करें या जब मौसम में नमी हो, तेज़ धूप ना हो, उस समय करें तो आपको पूरा पूरा रिजल्ट मिलेगा। ब्लाइट की समस्या बढ़ रही है तो किसान भाइयों को अपनी फसलों पे पीले रंग के धब्बे, काले रंग के धब्बे, पत्तियों में, निचली पत्तियों में पीलापन देखने को मिल रहा है। तो इसके लिए आपको फंगिसाइड जैसा कि मैंने बताया है, ब्रॉड स्पेक्ट्रम लेना है, कीटनाशक लेना है। और यदि आपकी अभी तक समस्या नहीं आई है तो भी किसान साथियों एडवांस रूप में आप स्प्रे कर लें, क्योंकि ब्लाइट निश्चित रूप से आने वाली है और इसका काफ़ी ज़्यादा असर देखने को मिलेगा आगे आने वाले दो चार दिनों में। अभी स्थिति शुरू हुई है, अभी देखो आगे आगे होता है क्या, ऐसा मेरा अनुमान है मौसम के हिसाब से, क्योंकि लगातार नमी बनी हुई है, हवाएं ठंडी चल रही हैं किसान साथियों, तेज़ धूप निकल नहीं रही है, तो इसका इफेक्ट तो कुछ तो कुछ तो होना है, फसलों में फंगस जनित रोग लगेंगे। तो हमें पूर्व में सचेत रहना है और जिन किसान भाइयों की यदि रोग आ चुका है तो वो भी स्प्रे करें और जिनके नहीं आया वो भी स्प्रे करें, स्थिति डाउन ना होने दे फसलों की। बस यही मेरा सुझाव है आप लोगों से। तो किसान साथियों, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए ख्याल रखिए आप अपना, अपने परिवार का, अपने पशुधन का और अपने फसलों का। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।